ऑटोमोबाइल सेक्टर की का ट्रक एलसीवी और बस मैन्युफैक्चर और सप्लाई करने वाली Ashok Leyland share कंपनी को कर्नाटक सरकार के तरफ से 1225 बसेस का ऑर्डर प्राप्त हुआ है। साथ में ये स्टॉक 200 रुपये पर ट्रेड कर रहा है। स्टॉक का साल 2023 का प्रदर्शन। Ashok Leyland share ने साल 2023 की बात करें तो स्टॉक ने 16 प्रतिशत के रिटर्न साल 2023 में निवेशकों को दिए हैं। तो पिछले छः महीने में कंपनी ने 6 प्रतिशत की गिरावट, तो पिछले तीन साल में 14 प्रतिशत के रिटर्न, तो पिछले पाँच साल में 13 प्रतिशत के रिटर्न प्राप्त करके दिए हैं और साथ में साल 2023 में निवेशकों को जुलाई 2023 में दो दशमलव छः शून्य रुपये का फाइनल स्वरूप में डिविडेंड भी दिया था। Ashok Leyland share कंपनी का कामकाज। अशोक मोटर्स नाम से इस कंपनी की शुरुआत 7 दिसंबर 1948 में सेनानी रघुनंदन शरण ने इसकी पंजाब में शुरुआत की थी। कंपनी साल 2007 से हिंदुजा ग्रुप कंपनी के प्रमुख कंपनी मानी जाती है। तो कमर्शियल व्हीकल में भारत की दूसरी सबसे बड़ी ये कंपनी है और बस मैन्युफैक्चर और सप्लाई करने में दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी कंपनी है। प्रमोटर्स की होल्डिंग इक्यावन दशमलव पाँच तीन प्रतिशत। कंपनी की प्रमोटर्स की होल्डिंग इक्यावन दशमलव पाँच तीन प्रतिशत का दर्ज है। तो Ashok Leyland share कंपनी के ऊपर वर्तमान में तीन हज़ार एक सौ अस्सी दशमलव एक शून्य करोड़ का कर्ज भी है। कंपनी के पास पाँच सौ एक दशमलव दो नौ करोड़ की राशि फ्री में मौजूद है। तो कंपनी का वर्तमान का डिविडेंड यील्ड एक दशमलव पाँच दो प्रतिशत का, तो कंपनी का कुल मार्केट कैप पचास हज़ार तीन सौ दस दशमलव पाँच चार करोड़ का है। स्टॉक को कर्नाटक सरकार का बारह सौ पिचासी नए बसेस ऑर्डर। साल 2024 के लिए Ashok Leyland share कंपनी को बड़ी खुशखबरी मिली है। कंपनी को कर्नाटक स्टेट ट्रांसपोर्ट के तहत कंपनी को नए 1225 बस का नया ऑर्डर प्राप्त हुआ है। साल 2023 में कंपनी को लगातार नए बस के लिए ऑर्डर मिला रहे थे। 21 दिसंबर 2023 को तमिलनाडु सरकार की तरफ से पाँच सौ बावन नए बस का ऑर्डर कंपनी को प्राप्त हुआ था और उसके पहले कंपनी को 29 सितंबर 2023 को गुजरात सरकार की तरफ से कंपनी को बारह सौ बयासी नए बस का ऑर्डर कंपनी को प्राप्त हुआ था। डिस्क्लेमर, Equity News का विजन भारत में वित्तीय साक्षरता को बढ़ावा देना है। हम जो सामग्री पोस्ट करते हैं वह विशुद्ध रूप से शिक्षा और मनोरंजन के उद्देश्य से है। हम सभी पंजीकृत वित्तीय सलाहकार नहीं हैं, इसलिए हम कोई निवेश या वित्तीय सलाहकार सेवाएं प्रदान नहीं करते हैं। आप अपने पैसे और अपने फैसलों के लिए पूरी तरह जिम्मेदार होंगे। कृपया अपने वित्तीय निवेश के लिए किसी सेबी पंजीकृत वित्तीय सलाहकार से परामर्श लें।